वास्तु के अनुसार गाय के दर्वाजे पर रंभाने का संकेत वास्तु शास्त्र में गाय को देवी लक्ष्मी और प्रित्वी का प्रतीक माना जाता है गाय का दर्वाजे पर आना और रंभाना अनेक शुब संकेतों का प्रतीक माना जाता है शुब संकेत समरिध्धी और धनलाब, गाय का रंभाना समरिध्धी और धनलाब का सूचक माना जाता है पापों का नाश, ये भी माना जाता है कि गाय के रंभाने से पापों का नाश होता है और मोक्ष की प्राप्ति होती है मनोकामना पूर्टी, गाई को देवी लक्षमी का प्रतीक माना जाता है इसलिए गाई का रंभाना आपकी मनोकामनाओं की पूर्टी का संकेत भी हो सकता है सकारात्मक उर्जा, गाई को सकारात्मक उर्जा का प्रतीक माना जाता है गाई का रंभाना आपके घर में सकारात्मक उर्जा का प्रवाब बढ़ा सकता है परिवार में सुख शान्ती गाई का रंभाना आपके परिवार में सुख शान्ती और समरिद्धी ला सकता है क्या करें जब गाई दरवाजे पर रंभाई? गाय को भोजन और पानी दे. गाय को रोटी, गुड, चना, यहरा चारा खिलाएं. साथ ही उसे ताजा पानी भी पिलाएं. गाय को स्पर्ष करें, गाय के पैरों को या उसकी पीट को स्पर्ष करें. ऐसा करने से आपको पुन्य की प्राप्ती होगी. गाय का आशिर्वाद ले, गाय के सामने खड़े होकर उससे आशिर्वाद ले गाय की सेवा करे, यदि संभव हो तो गाय की सेवा करे आप गाय को गोशाला में दान भी कर सकते हैं ध्यान देने योग्य बाते यदि गाय दर्वाजे पर आकर रंभाती है और चली जाती है तो ये शुब संकेत है लेकिन यदि गाय दर्वाजे पर खड़ी होकर बार-बार रंभाती है तो ये अशुब संकेत हो सकता है ऐसे में किसी विद्वान जोतिशी या वास्तु विशे इशग्य से सला लेनी चाहिए। ये भी ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि गाय को कभी भी परेशान नहीं करना चाहिए। गाय को सदैव सम्मान और प्रेम से पेश आना चाहिए। अतरिक्त जानकारी गाय के रंभाने से जुड़े अनेक लोग विश्वास भी हैं। कुछ लोगों का मानना है कि गाय के रंभाने से घर में मौझूद नकारात्मक उर्जा दूर होती है। वहीं कुछ लोग ये भी मानते हैं कि गाय के रंभाने से ग्रहों की दशा में सुधार होता है निशकर्ष वास्तु शास्त्र में गाय को अतिंत शुब माना जाता है गाय का दरवाजे पर आना और रंभाना अनेक शुब संकेतों का प्रतीक है गाय को भोजन, पानी और आश्रय देकर आप उनका आशिर्वाद प्राप्त कर सकते हैं